हे गुरुवर, जो बाण आपने मुझे कल मारा था वह मेरा प्रिय हो चुका है, उसी बाण से आज मुझे दोबारा घायल कीजिए। संत कबीर जी अपने दोहे में ऐसा कहते हैं। यह दोहा इस प्रकार से है। जिहि सर मारी काल्हि, सो सर मेरे मन बसिया, तिहि सरि अजहूँ मारि, सर बिन सच पाऊँ नाही। इस दोहे का शब्दार्थ है, जिहि सर मारी कल्हि मतलब जिस तीर से कल मुझे मारा, सो सर मेरे मन बसिया मतलब वह तीर मेरे मन में बस गया है, तिहि सरि अजहूँ मारि मतलब उसी बाण से मुझे आज फिर मारो, सर बिन सच पाऊँ नाही मतलब तीर के बिना मैं सच को नहीं पा सकता। इस दोहे का भावार्थ है, संत कबीरदास जी कहते हैं, हे गुरुवर, जो ज्ञान का बाण आपने मुझे कल मारा था वह मेरे हृदय में बस चुका है, उसी बाण से आज पुनः मुझे घायल कीजिए, क्योंकि ज्ञान के बाण के बगैर मुझे सत्य का बोध नहीं होता है। साधक विरह की अग्नि में तड़प रहा है, उसे गुरु के ज्ञान के बाण से सच की प्राप्ति हुई है और वह पुनः उसी सुख को प्राप्त करना चाहता है। साधक जिस तीर से घायल हुआ था उसी से दोबारा घायल होना चाहता है। इसी पर संत कबीरदास जी ने कहा है, जिहि सर मारी काल्हि, सो सर मेरे मन बसिया, तिहि सरि अजहूँ मारि, सर बिन सच पाऊँ नाही।